स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 10th class के उर्दू का जो चैप्टर नंबर 5 है इसका टोटल Solution करने वाले हैं, यानी कि सारे ऑब्जेक्टिव और सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट करा देने वाली हूँ। चैप्टर नंबर 5 का नाम है ashiyana, जो कि इस चैप्टर को मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ इसके पहले वाले वीडियो में। तो अगर ashiyana नाम का ये जो अफसाना है आप लोग नहीं पढ़े हैं तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा, बहुत ही मज़ेदार अफसाना है, बहुत कुछ सीखने को आप लोगों को मिलेगा। और अगर आप लोग चैप्टर पढ़े रहेंगे तो सारे ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन, क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से दे पाएंगे। ठीक है, तो ashiyana इसके पहले वाले चैप्टर में पढ़ा चुकी हूँ, बहुत ही मज़ेदार है, ज़रूर पढ़ लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग सबसे पहले शेयर कर दीजिए, मतलब अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दें, वीडियोज़ को लाइक कर दिया करें, फटाफट अभी के अभी लाइक कर दे वीडियो को और दूसरों के पास जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें। चैनल पर अगर आप लोग नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक है, तो चलिए ashiyana नाम के चैप्टर का टोटल Solution करते हैं। सबसे पहले हम लोग मारूजी सवालात करेंगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, और उसके बाद से होगा सब्जेक्टिव क्वेश्चन। देखिए, सबसे पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ऑलरेडी आ चुका है। सवाल है कि निगार अज़ीम की पैदाइश कब हुई, बताइए। ऑप्शन ए में है 1955, बी में 1956, सी में 1957 और डी में इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका सही जवाब जो होगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, दूसरा सवाल, निगार अज़ीम का असल नाम, रियल नेम बताना है, तो मैं आप लोगों को बताई ही थी मलका मेहर निगार, यानी कि option number A is the right answer. Chapter पढ़े हैं तो सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से दे पाएंगे, इसीलिए मेरे आंसर बताने से पहले आप लोग खुद से आंसर देने की कोशिश करें। ठीक है, तीसरा सवाल, निगार अज़ीम का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? तो वो है ashiyana। ashiyana नाम का अफसाना निगार अज़ीम के द्वारा लिखा गया है। निगार अज़ीम ने किस मजमून में एमए किया? देखिए इस बार क्वेश्चन ये पूछ दिया था, तो याद रखना है उर्दू और फ़ारसी में निगार अज़ीम जो है ना एमए की थी, और यहाँ तक कि ड्राइंग और पेंटिंग में भी। निगार अज़ीम का मजमुआ गहन कब शाये हुआ? तो 1975 में भी शाये हुआ था, 1975 में ये शाये हुआ था गहन नाम का मजमुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं। निगार अज़ीम का अफसाना ashiyana किस तरह का अफसाना है? तो ये एक नफ्सियाती यानी कि साइकोलॉजिकल कहानी है, अफसाना है। ठीक है, ashiyana के अफसाना निगार कौन है? निगार अज़ीम है। निगार अज़ीम के सफ़रनामा का नाम गर्द आवारगी है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से मुख्तसर तरीन यानी कि very short type question, Nigar Azeem का असल नाम मलका मेहर निगार। निगार अज़ीम ने किस मौजू में एमए किया? तो फ़ारसी और उर्दू, उर्दू और फ़ारसी में। और उनका अव्वलीन अफसानवी मजमुआ यानी कि सबसे पहला कहानी का किताब का नाम था गहन, गहन। ठीक है, निगार अज़ीम का मजमुआ गहन कब शाये हुआ? तो 1975 में शाये हुआ था। उनका सफ़रनामा का नाम अक्स।
ठीक है, सफ़रनामा का नाम यहाँ पर अक्स दिया गया है और यहाँ पर गर्द आवारगी दिया गया है। अच्छा जी, ये एक गर्द आवारगी, तो यहाँ पर ऑप्शन में गर्द आवारगी दिया था इसीलिए टिक कर दिया गया है, लेकिन यहाँ पर दूसरा सफ़रनामा का नाम दे दिया गया है अक्स। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ से स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर सवालात यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन। सही और सही के फ़र्क को जुमलों में इस्तेमाल करके वाज़ह कीजिए। सही और सही, इन दोनों का मैं इन दोनों में फ़र्क बताना है कि क्या फ़र्क है। तो देखिए, सही और सही कवायद के लिहाज से अगरचा हम सूत अल्फाज हैं, यानी कि एक जैसे प्रोनाउंस होने वाले लफ्ज़ हैं, ये दोनों दोनों एक ही जैसे प्रोनाउंस हो रहे हैं, उच्चारण एक ही जैसा है, सही और सही, ठीक है, लेकिन मानी के लिहाज से दोनों में बहुत बड़ा फ़र्क है। दोनों को जुमलों में इस्तेमाल करके ही हम लोग फ़र्क वाज़ह कर सकते हैं। सही के मानी गनीमत के होते हैं, जबकि सही के मानी दुरुस्त के। देखिए सही, ये वाला जो सही है ना, इसका मतलब होता है गनीमत, गनीमत के, यानी कि अगर हलवा मयस्सर नहीं हो तो गुड़ ही सही, अगर हलवा मयस्सर नहीं हो, अगर हलवा नहीं है तो गुड़ ही सही, अगर कलम ही नहीं, अगर कलम नहीं है तो पेंसिल ही सही, तो ये पेंसिल ही सही, ये जो लास्ट में सी है ना, यहाँ पर इसको यूज़ किया जाता है सही का। लेकिन ये वाला जो स्वाद वाला जो सही है, इसका यूज़ होता है दुरुस्त के, मतलब झूठ बोलना सही नहीं है, दुरुस्त नहीं है, तो इसका यहाँ पर यूज़ होता है। तो दोनों में यही डिफरेंसेस है और यहाँ पर सेंटेंस यानी कि जुमले में इस्तेमाल करके फ़र्क को बता दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल, निगार अज़ीम की शख्सियत पर पांच जुमले लिखिए। उर्दू के अहम तरीन ख़ातून अफसाना निगार अफसाना निगारों में निगार अज़ीम की शख्सियत नहायत अहम है। उनके अफसानों के मौज़ूआत जदीद दौर के बदलते हुए हालात हैं। इन निगार अज़ीम जो है ना, अपने अफसाने जो लिखा करती हैं, उनका जो मौजू है यानी कि टॉपिक होता था, वो मॉडर्न ज़माने के बदलते हुए हालात के बारे में हुआ करता था और इसीलिए काफ़ी ज़्यादा मशहूर हुई। उन्होंने अफसानवी अफसानों में औरतों के मसाल को ख़ुसूसी तौर पर पेश किया है। ये अपने कहानी में औरतों के जज्बातों को ज़ाहिर करती थी, जिससे आज के बदलते हुए माशरे में औरतों को हौसला अफजाई होती थी, जिसकी ज़िंदा मिसाल निगार अज़ीम का अफसा अफसानवी मजमुआ गहन के अफसाने हैं। उनके अफसानों में मौज़ूआत की पेशकश और किरदार निगारी नहायत अहम है। बहुत ही अच्छे तरीके से ये अफसाना लिखा करती थी और ज़्यादातर इनके अफसानों में औरतों के जज्बात को देखा जाता था, ज़ाहिर होता था इनके अफसाने में। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल, सिर्फ सिर्फ अफसाना पर पांच जुमले लिखिए। अफसाना के ऊपर आप लोगों को पांच सेंटेंस लिखना है कि किसे कहते हैं अफसाना, अफसाना का मतलब क्या होता है। और वैसे तो आप लोग जानते हैं अफसाना का मतलब कहानी, बस वही जवाब में लिख देना है। फ़िक्शन की मुख्तसर तरीन शक्ल अफसाना है। दूसरे दूसरे अल्फाज में मुख्तसर कहानी को सही फ़नी एतबार से अफसाना कहते हैं। अगर दूसरे लफ्ज़ में कहा जाए तो मुख्तसर यानी कि शॉर्ट कहानी को ही हम लोग अफसाना कहते हैं। नावल की बनिस्बत उर्दू में अफसाने की रिवायत जदीद तर है। नावल में किसी शख्स की पूरी ज़िंदगी की अक्कासी होती है, जबकि अफसाने में ज़िंदगी के किसी एक पहलू को पेश किया जाता है। नावल जो होता है ना, नावल में पूरी ज़िंदगी की अक्कासी होती है। मतलब जब पैदा हुए, पैदा से, पैदा होने के बाद से लेकर मृत्यु तक पूरी ज़िंदगी के बारे में बताया जाता है। लेकिन अफसाने में ज़िंदगी का एक पहलू, एक छोटा सा घटना उठा लिया जाता है और उसी को लिख कर बयान कर दिया जाता है, जिसे कहते हैं हम लोग अफसाना यानी कि कहानी। लेकिन नावल में पूरी ज़िंदगी को बयान किया जाता है, मतलब पूरी ज़िंदगी में आप कहाँ कहाँ गए, क्या क्या किए, वो सारा चीज़ लिखा जाता है। ठीक है, वो होता है नावल। आज के मशीनी और तेज़ रफ्तार ज़िंदगी में अफसानों के ज़रिए ज़िंदगी के मसाइल को समझना ज़्यादा आसान है। नावल और अफसानों में एक बुनियादी फ़र्क यह है कि हम अफसाना को एक नश्त, एक नशस्त में पढ़ लेते हैं, जबकि नावल के लिए कई नशस्तें दरकरार होती हैं। हम लोग अफसाने को एक ही बैठक में पढ़ सकते हैं, लेकिन नावल जो है बहुत ज़्यादा लंबा होता है, जिसको हम लोग बोल सकते हैं कि एक बैठक में नहीं पढ़ सकते हैं। तवील सवालात स्टार्ट हो रहा है। सिराज की वालिदा अपने बेटे के घर उकताहट क्यों महसूस करने लगी? ज़ेर निसाब ashiyana में ज़रीना जो सिराज की वालिदा थी, वो अपने बेटे सिराज के घर उकताहट इसलिए महसूस करने लगी कि वहाँ उन्हें कोई घरेलू ज़िम्मेदारी नहीं थी, सिर्फ खाना और आराम करना था। इसलिए उनकी ज़िंदगी में एक यकसानियत आ गई थी, जिसकी वजह से वह बेटे के यहाँ उकताहट महसूस कर रही थी। इंसानी फितरत हरकत और तब्दीली चाहती थी। कहानी कुछ इस तरह से है कि सिराज की वालिद बरकत अली एक आला अहदे पर फ़ायज़ थे। बीवी बाल बच बीवी के बाल बच्चे थे, ज़िंदगी में खुशहाली थी। मुआशरे में बरकत अली को एक वक़ार हासिल था और दुनियावी एतबार से वह हर तरह से कामयाब थे। ज़िंदगी में बज़ाहिर कोई कमी नहीं थी। उन्होंने अपने बेटे सिराज को भी आला तालीम के साथ आला मुलाज़मत दिलवाया। वह मुलाज़मत के वजह से घर से दूर अपने अहल व अयाल के साथ रहने लगा। बरकत अली सिद्दीकी सिद्दीकी भी अपने ओहदे से रिटायर होने के बाद ज़िंदगी की दूसरी ज़िम्मेदारियों से भी फ़ारिग हो चुके थे। उनके बेटे सिराज और उनकी बहू ने अपने सास ससुर को यह कहकर अपने यहाँ बुलवाया कि अब आप लोगों के काम करने का ज़माना ख़त्म हो गया, अब आराम करने का ज़माना है, इसलिए अब आप लोग मेरे यहाँ आकर आराम कीजिए और हमें खिदमत का मौका दीजिए। ठीक है, चुनांचा बरकत अली अपने अहलिया ज़रीना के साथ अपने बेटे के यहाँ चले गए। वहाँ दोनों मियाँ बीवी आराम से रहने लगे। कोई काम नहीं, सिर्फ आराम करना था। अगर ज़रीना कुछ काम करना भी चाहती थी तो बहू खिदमत का बहाना बनाकर टाल देती थी। इस इस एक तरह की ज़िंदगी यानी सिर्फ खाने और आराम करने की वजह से ज़रीना की तबीयत में उकताहट पैदा हो गई थी और वो अपने घर के कलमरो में अपनी ज़िंदगी जीना चाहती थी। तो पूरा कहानी आप लोग जानते ही हैं, चैप्टर पढ़ा ही चुकी हूँ और बाकी यहाँ पर लिख दिया गया है लफ्ज़ों को सजाकर। तो आप चाहे तो जिस तरह ये लिखा गया है उस तरह आप लोग लिख सकते हैं, नहीं तो आप लोग अपने हिसाब से कहानी तो जानते ही हैं, अपने हिसाब से कहानी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
दूसरा सवाल देखिए, ज़ेर निसाब अफसाना ashiyana के मरकज़ी किरदार पर रोशनी डालिए। यहाँ पर जो ashiyana नाम का अफसाना है ना, इस ashiyana नाम के अफसाने का जो मरकज़ी किरदार है, मेन कैरेक्टर, उस पर आप लोगों को रोशनी डालना है, उसके बारे में बताना है। तो चलिए जवाब देख लेते हैं, आसान है। उसके मतलब जो ज़रीना है, इस ashiyana नाम के अफसाने का मरकज़ी किरदार मैं आप लोगों को बताई थी, ज़रीना और बरकत अली दोनों जन हैं, तो उन दोनों के अंदर के जज्बात को आप लोगों को बताना है, उन पर रोशनी डालना है, मतलब पूरी कहानी में किस तरह का रोल निभा रहे हैं, यही आप लोगों को बता देना है। कहानी पढ़ें, आप लोग चाहें तो खुद से भी लिख सकते हैं। फ़िलहाल जवाब देख लीजिए, जवाब से भी थोड़ा बहुत आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह लिखा जाना चाहिए। तो देखिए, निगार अज़ीम का शामिल निसाब अफसाना ashiyana एक मुआशरती अफसाना है। इस अफसाने की मरकज़ी किरदार ज़रीना है जो बरकत अली सिद्दीकी की बेगम है। देखिए कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजाया गया है ना। निगार अज़ीम का शामिल निसाब यानी कि हम लोग के सिलेबस में जो अफसाना है ashiyana, ये एक मुआशरती अफसाना है। इस अफसाने का मरकज़ी किरदार जो है ज़रीना है, जो कि बरकत अली सिद्दीकी की ये बेगम है, वाइफ हैं। बरकत अली आला अहदे से रिटायर कर चुके हैं और अपनी बेगम के साथ खुशहाली और पुरसुकून ज़िंदगी गुजार रहे हैं और उनका बेटा सिराज भी आला तालीम याफ्ता है और आला अहदे पर फायज़ भी है और अपने बाल बच्चों के साथ मुलाजमत के सिलसिले में दूसरे शहर में रहता है। ठीक है, वहाँ वह अपने वालिदैन को भी साथ रहने के लिए बुलवा लेता है और अपने माँ बाप के लिए हर तरह का आराम और सुकून फराहम करता है। वही बात है, पूरा कहानी तो मैं आप लोगों को बता ही चुकी हूँ। अब बरकत अली सिद्दीकी और उनकी जो बेगम है ज़रीना, दोनों चले जाते हैं अपने बेटे के घर। वहाँ पर हर तरह का उनको सुकून मिलता है, एक परसेंट भी किसी चीज़ का टेंशन नहीं, सिर्फ खाना है और आराम करना है, खाना है और आराम करना है। इस तरह दो तीन साल बीत जाते हैं और इतने सालों में जो है ना ज़रीना और उनके जो हस्बैंड है शौहर बरकत अली, दोनों जन उकता जाते हैं क्योंकि और कोई काम नहीं रहता है, सिर्फ बैठे रहो, खाना खाओ और आराम करो। इसकी वजह से ये दोनों जन राय और मशवरे करते हैं कि चलो हम लोग अपने पुराने वाले ashiyana में ही चलते हैं, ये तो बेटे और बहू का ही घर है, इस पर उन्हीं का राज चलेगा, लेकिन वो हमारा अपना घर होगा जिस पर हमारा अपना हक होगा, हमारी अपनी हुकूमत होगी, हम जो चाहे अपने घर में कर सकते हैं। लेकिन ये तो बेटे और बहू का घर है, हम लोग कुछ काम करने भी जा रहे हैं तो ये लोग करने नहीं दे रहे हैं, ये लोग तो हम पर ही हुक्म चला रहे हैं, इनका तो ये अपना घर है तो इनका इन पर इन्हीं का हक रहेगा। चलो हम लोग वापस अपने ही घर में चलेंगे, चलते हैं, और भले ही तुम चाय ही बनाना, दाल चावल ही बनाना, वही खाकर रहेंगे, लेकिन खुशहाल ज़िंदगी तो बिताएंगे, अपने घर पर अपना हक तो होगा। तो ये सारी बात आप लोग को लिख देना है लंबा चौड़ा। तीसरा देखिए, अफसाना के इर्तिक़ा का जायज़ा लीजिए, ओवरव्यू करना है। अफसाने की जो शुरुआत है कैसे हुई, शुरुआत, आगाज़, ये आप लोगों को बताना है, कैसे अफसाना स्टार्ट हुआ, ठीक है, और उसके बाद से विकास कैसे हुआ अफसाना का, ये हर एक चीज़। तो देखिए, मुख्तसर अफसाना, मुख्तसर किस्सा कहानी को आमतौर से अफसाना का नाम दिया जाता है और नसरी अदब के इस्तिलाह में फ़िक्शन की मुख्तसर तरीन शक्ल को अफसाना कहते हैं, जिसमें एजाद व इख्तिसार की के साथ ज़िंदगी की अक्कासी हो जाए। अफसाने के अनासुर तर अनासुर तरकीबी भी नाविल ही की तरह है, मसलन किस्सा, प्लाट, किरदार, मुकालमा और नुक्ता उरूज़ व ज़मान व मकान के साथ वहिदत तासीर भी होता है। उर्दू में मुख्तसर अफसाने के बानियों में सज्जाद हैदर सज्जाद हैदर यलदरम का नाम लिया जाता है। उनका पहला अफसाना नशे की पहली तरंग था, जो कि उन्नीस सौ में शाये हुआ था। देखिए यहाँ पर यही बताना है कि अफसाने की शुरुआत कैसे हुई, इर्तक़ा व आगाज़ के बारे में बताना है। वही बताया जा रहा है कि उर्दू में मुख्तसर अफसाने की बानियों में सज्जाद हैदर यलदरम का नाम आता है, जो कि उनका पहला अफसाना था नशे की पहली तरंग, जो कि शाये हुआ था उन्नीस सौ में प्रकाशित किया गया था। उसके बाद से उन्नीस सौ चार में उर्दू का दूसरा अफसाना छाँव की इशाअत हुई, जिसके जिसको अली मोहम्मद ने लिखा था। और इसी तरह उन्नीस सौ सात में सोज़ वतन के उन्वान से मुंशी प्रेमचंद का अफसाना यानी कि कहानी का किताब आया, ठीक है। और ये जब आया ना किताब सोज़ वतन, बहुत ही ज़्यादा फेमस हुआ और अफसानों की दुनिया में एक तहलका मचा दिया। मतलब बहुत ही ज़्यादा लोग इस अफसाने के किताब को पसंद किए। बहुत ही बहुत ही बढ़िया तरीके से मुंशी प्रेमचंद जो है ना अफसाना लिखे थे, जिसके वजह से ये हुआ था। सोज़ देखिए ब्रिटिश सरकार ने सोज़ सोज़ वतन को ज़ब्त भी कर लिया। इतना ज़्यादा ये फेमस हुआ था ना, मतलब जब इसको शाये किया सोज़ वतन नाम के अफसाने की किताब को, तो पूरी दुनिया में तहलका मच गया, ठीक है, जिसके वजह से ब्रिटिश सरकार ने इसको ज़ब्त कर लिया, ठीक है। उस वक्त उर्दू अफसाने ने अपने इर्तक़ा में नई रफ्तार पकड़ ली। प्रेमचंद ने अपने अफसानों में ख्याली किस्सा कहानियों के साथ ज़िंदगी की दीगर मसाइल को भी पेश किया। हालांकि सज्जाद हैदर यलदरम, न्याज़ फ़तेहपुरी और मजमून गोरखपुरी जैसे अफसाना निगारों ने इसी ज़माने में अपने अफसानों में रुमानियत को भी बाकी रखा। ये सभी लोग जो है ना अफसाने लिखे, ये लंबा चौड़ा आप लोग लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं चार नंबर सवाल। और ज़रूरी नहीं है कि जितना लंबा लिखा है उतना ही लंबा आप लोग लिखेंगे, इसको शॉर्ट कट करके आप लोग छोटा कर सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे लोगों का कमेंट आता है कि इतना लंबा लिखा है तो क्या हम लोग इतना लंबा लिखें? जी नहीं, आप लोग इतना लंबा नहीं लिखिए, इसको शॉर्ट कर लीजिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चार नंबर क्वेश्चन, निगार अज़ीम की अफसानवी खसूसियात बयान कीजिए। उर्दू अफसाने की निगार अज़ीम की अफसानी खसूसियात यानी कि निगार अज़ीम जब अफसाना लिखती हैं तो उनके अफसानों में कौन कौन से फ़ीचर विशेषताएँ देखने को मिलती है, यही आप लोगों को बताना है, ठीक है। तो देखिए जवाब में लिखा है कि उर्दू अफसाने के जुल्फ़ पेचा को जिन ख़वातीन अफसाना निगारों ने संवारा और निखारा है, उनमें निगार अज़ीम की शख्सियत नहायत अहम है। निगार अज़ीम अपने फ़न की पुख्तगी में बाज़ औक़ात शकीला अख्तर, जिलानी बानो और इस्मत चुग़ताई के साथ खड़ी हुई नज़र आती हैं। उन्होंने अपने अफसाने के क्यून्स को बदलते हुए साइंसी और मादी माहौल में काफ़ी वसाअत दी और मादी मसाइल के साथ साथ अपने अफसानों में नफ्सियाती गुत्थियों को भी सुलझाया है। मौजूदा तेज़ रफ्तार और मशीनी ज़िंदगी में और मुआशी तरक्की के लिहाज से अमली ज़िंदगी में ख़वातीन की हिस्सेदारी जैसे जैसे बढ़ती जा रही है, उसके साथ ख़वातीन के नए नए मसाइल भी पैदा होते जा रहे हैं। ये लंबा चौड़ा आप लोगों को लिख देना है, ये भी पढ़ दे रही हूँ। चलिए, निगार अज़ीम ने अपने अफसानों में ख़वातीन के मसाइल को भी बड़े हौसले और बहादुरी के साथ पेश किया है। अगर निगार अज़ीम के अफसानों को फ़न के मयार से देखा जाए तो निगार अज़ीम के अफ़साने किसी भी हम असर ख़ातून अफ़साना निगारों से कम मुआयरी नहीं है। तो ये लंबा चौड़ा आप लोग लिख देंगे। यहाँ से आगे की भी जो है ना ashiyana जो लिखी हैं निगार अज़ीम, ये अफ़साना ashiyana, इसका खसूसियत बयान किया गया है कि शामिल निसाब अफ़साना ashiyana में निगार अज़ीम ने एक ऐसे ख़ानदान की नफ्सियात का तजर्बा किया है जो मुआशी लिहाज से बहुत ही खुशहाल ख़ानदान है। इस अफ़साने में उन्होंने मर्द और औरत की नफ्सियात को नहायत फ़नी चाबुक दोस्ती के साथ पेश किया है। अफ़साने के दो अहम किरदार हैं, बरकत अली सिद्दीकी और उनकी अहलिया ज़रीना। और नफ्सियात जिन्हें बुढ़ापे में अपने बेटे और सिराज अपने बेटे सिराज और उसकी बीवी इरफाना के साथ रहने पर मजबूर करता है। लंबा चौड़ा आप लोग लिख दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा उर्दू ग्रामर से एक क्वेश्चन पूछा है, मंदर मंदरजा अल्फाज से जमा बनाए। जमा का मतलब होता है प्लूरल यानी कि बहुवचन, तो ये वाहिद लफ्ज़ है यानी कि सिंगुलर है, इससे आप लोगों को बहुवचन बनाना है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है ज़िद, ज़िद एक वाहिद है लेकिन इसका जमा यानी कि प्लूरल बहुवचन होगा अजदाद। मौका, एक मौका मिला तो वो हो गया मौका यानी कि वाहिद, लेकिन ढेर सारे मौके मिले तो उसको क्या कहते हैं, वाहिद का जमा क्या हो जा, मौका का जमा क्या हो जाएगा मवाक़ी, मसला का मसाइल, खिदमत का खिदमात, हक़ का हुकूक, मंजिल का मनाजिल, ये जो है ना वाहिद से जमा बना दिया गया है। I hope यहाँ पर आप लोगों को हर एक चीज़ समझ में आ गया होगा। फाइनली यहाँ पर हो जाता है आप लोगों का ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव दोनों क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट। पूर्ण रूप से आप लोगों का ये चैप्टर कंप्लीट हो गया, सारा मतलब टोटल Solution मैं करा दी। I hope आप लोगों को हर एक क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो आप लोग हमें कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में आप लोगों के उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूंगी। बाकी मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई अगर समझ में आया है तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दे, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आई हैं। फटाफट वीडियो को लाइक कर दें, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो शेयर कर दें अपने पड़ोस के अपने दोस्तों के पास फटाफट, ताकि सभी लोग इस वीडियो को इस वीडियो का लाभ उठा सके। और उसके बाद से चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा अगर नए हैं तो। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।